Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो चलिए आप यूट्यूब पे मेरे चैनल को सर्च कर लीजिए, seat in NEET channel, ये मेरे चैनल का नेम है। जैसे ही आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद ये आपको लोगो मिल जाएगा, ये मेरे चैनल का नेम मिल जाएगा। तो इसी पे आप क्लिक कर लीजिए। तो चलिए इसी पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ये देखिए मेरे चैनल पे आप आएंगे, ये चैनल आपको दिख जाएगा। मेरे चैनल पे देखिए फिफ्टी वन हज़ार मतलब इक्यावन हज़ार चार सौ सब्सक्राइबर कंप्लीट हैं। मेरे चैनल पे पंद्रह सौ वीडियो है और आपको रिवाइज कितना करना है, सात सौ पचास वीडियो का मैं टारगेट दिया था, सात सौ पचास वीडियो आपको करनी ही है। तो ये देखिए अब ये सात सौ पचास वीडियो क्यों करने हैं, जो भी स्टूडेंट मेरे चैनल पे प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं आप बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की, आपको बीएससी नर्सिंग का अगर एंट्रेंस एग्जाम देना है बीएससी नर्सिंग के लिए, बीएससी नर्सिंग मेल्स और फीमेल्स दोनों कर सकते हैं, मतलब बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों अप्लाई कर सकते हैं बीएससी नर्सिंग कोर्स में। तो यूपी के अगर आप यूपी से करना चाहते हैं तो अटल बिहारी को आप एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। ABVMU university कराती है जो लखनऊ में है, और ये टोटल आप लखनऊ में जितने भी प्राइवेट और गवर्नमेंट बीएससी नर्सिंग के कॉलेज हैं, टोटल इसी के थ्रू आपका एडमिशन होता है। ट्वेंटी थ्री आपके गवर्नमेंट कॉलेज अभी हैं प्रेजेंट टाइम में गवर्नमेंट कॉलेज हैं, और लगभग ढाई सौ दो सौ कॉलेज आपके प्राइवेट कॉलेज हैं बीएससी नर्सिंग के। और अगर आप एम्स के थ्रू करना चाहते हैं, एम्स में ओनली गर्ल्स के लिए हैं, उसमें बॉयज़ अप्लाई नहीं कर सकते, तो गर्ल्स के लिए हैं। हज़ार सीटें हैं पूरे ऑल इंडिया में, लगभग थर्टीन फोर्टीन सी गवर्नमेंट आपके कॉलेज हैं, एम्स कॉलेज हैं, तो उसमें ओनली गर्ल्स अप्लाई कर सकती हैं बीएससी नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू, उसमें भी आपका एडमिशन होगा। तो देखिए इसकी तैयारी अगर करनी है, बीएससी नर्सिंग की तैयारी करनी है, तो इसी चैनल पे जाएं और सात सौ पचास वीडियो प्रीवियस वीडियो रिवाइज करें, पूरी सिलेबस कंप्लीट है। न्यू सेशन जो है दो हज़ार तेईस का जो अभी सेशन है, ये आपका समथिंग में इस मंथ के बाद शुरू किया जाएगा, नेक्स्ट मंथ से शुरू किया जाएगा। तो अभी देखिए, लेकिन शुरू कब किया जाएगा, बेनिफिट कब मेरे चैनल से मिलेगा, आप जब ये सात सौ पचास वीडियो रिवाइज कर लेंगे। काफ़ी स्टूडेंट ये सोचते हैं कि मैं ऐसे ही कह रहा हूँ कि सात सौ पचास वीडियो रिवाइज, भाई सात सौ पचास वीडियो अगर रिवाइज करेंगे तभी आपका बेनिफिट होगा। अब कैसे बेनिफिट होगा, अब आप देखिए, अगर आपको नहीं रिवाइज करना है ना, सोच रहे हैं कि मतलब ना ही करें, बुक ना खरीदें, वीडियो ना रिवाइज करें, वीडियो को ऐसे मैं डायरेक्ट आपके पास भेज दूं तब सब आप वीडियो रिवाइज कर लेंगे, तो ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। मेहनत खुद आपको करनी पड़ेगी। और सात सौ पचास वीडियो अगर इस चैनल के थ्रू आपको तैयारी करनी है तो आपको सात सौ पचास वीडियो रिवाइज करनी पड़ेगी, क्योंकि जब मैं नेक्स्ट सेशन शुरू करूंगा या फिर आप कोई बुक्स पढ़ेंगे या फिर क्वेश्चन लगाएंगे तो ये सब हेल्प करेंगी। अगर नहीं समझ में आता है कि आपको वीडियो कैसे रिवाइज करनी है तो आप प्लेलिस्ट वाइज रिवाइज कर लीजिए। मेरे चैनल के थ्रू नहीं तैयारी करनी है, चलिए कोई बात नहीं है, लेकिन मेरे चैनल पे आप समथिंग में दस से पंद्रह वीडियो, दस से पंद्रह वीडियो एक बार आप प्लीज़ ज़रूर रिवाइज करें, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी किसी की भी, लेकिन दस से पंद्रह वीडियो देख लीजिए।
अगर नहीं समझ में आता तब फिर जाके दूसरे चैनल से देखिए या फिर आप कहीं से भी देखिए, मुझे ये मतलब नहीं है, लेकिन 10 से 15 वीडियो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप 10 से 15 वीडियो पहले चैनल पे देख लीजिए। अगर समझ में नहीं आती हैं तब आप कहीं से भी कर सकते हैं। देखिए इतना क्वेश्चन मैं करा दिया हूँ ना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थ्योरी कि आपको कहीं पे भी करेंगे तो वो क्वेश्चन आपको मिलेंगे मेरे चैनल पे, और मेरे चैनल पे क्वेश्चन मिलेंगे, कॉन्सेप्चुअल मिलेंगे, कॉन्सेप्ट के थ्रू, तो हर चीज़ आप समझ पाएंगे, अच्छे से समझ जाएंगे और आपका कंप्लीट एकदम सिलेबस भी हो जाएगा क्वेश्चन के माध्यम से या थ्योरी के माध्यम से। और कुछ भी थोड़ा सा अगर बचा हुआ है तो जब न्यू सेशन शुरू किया जाएगा तो वो मैं बता दूंगा। देखिए का मैं ऐसा नहीं करूंगा कि मैं शुरू से कराऊंगा जब न्यू सेशन शुरू करूंगा, क्योंकि मैं जब क्वेश्चन कराऊंगा ना, न्यू सेशन शुरू करूंगा तो बोलूंगा कि ये वीडियो में मैं करा चुका हूं, ये ये क्वेश्चन मैं ऐसे बता चुका हूं। तो आप जब 750 वीडियो रिवाइज किए रहेंगे तो आपका फ़ायदा हो जाएगा। और काफ़ी स्टूडेंट देखिए रिवाइज भी कर रहे हैं, नोट्स भी बना रहे हैं। और रिवाइज देखिए आ, आप वीडियो देखिए जो आपको लगे कि क्वेश्चन ये अच्छा क्वेश्चन है, भूल जाएंगे, याद नहीं रहेगा, तो उस वो आप अच्छे से नोट्स बना लीजिए और नोट्स को डेली लगभग दो बार डेली रिवाइज करिए। और डेली के डेली आप 24 घंटे में, अभी से मैं बता दे रहा हूँ, 24 घंटे में 6 से 8 घंटे डेली आप पढ़िए। 6 से 8 घंटे, 4 घंटे आप यूट्यूब के वीडियो देखिए 4 घंटे, और फिर उसके बाद 2 से 3 घंटे, 2 से 3 घंटे आप सेल्फ स्टडी ज़रूर करें। सेल्फ स्टडी का मतलब जो बुक्स मैंने बताई है वो आप बुक्स ले लीजिए और जो ये वीडियो है इसको नोट्स बना के रिवाइज करिए। अब काफ़ी स्टूडेंट कहते हैं बुक्स मैं परचेज नहीं कर पा रहा हूँ, मेरे पास पैसा नहीं। ये बहाना नहीं है कि पैसा नहीं, किसके पास पैसा नहीं है यार, दो ढाई सौ रुपये बुक्स के लिए। आपको बीएससी नर्सिंग करना है तो आपको कोर्स करना है ना, वहाँ पर भी पैसे लगेंगे, और बुक्स नहीं खरीदते हैं तो फिर ये आपकी मर्जी है, सिलेक्शन होगा नहीं होगा ये आपके ऊपर है, लेकिन आपको तो एफर्ट करना पड़ेगा। मेरा बताना काम है, मैं बता देता हूँ कि आपको बुक्स लेनी चाहिए, वीडियो को रिवाइज करनी चाहिए, नोट्स बनानी चाहिए और नोट्स को प्रॉपर ढंग से रिवाइज करनी चाहिए। अब आपके ऊपर है कैसे आप रिवाइज करेंगे। तो चलिए मैं वीडियो आपको थोड़ा सा इस प्लेलिस्ट ऑप्शन पर क्लिक कर लीजिए, इसी पर मैं सात सौ पचास वीडियो ऐड किया हूँ। जब आप चैनल पर जाएंगे तो देखिए प्लेलिस्ट पे ऑप्शन पर मैं क्लिक करने के बाद ये देखिए यहाँ पर प्लेलिस्ट में मैं वीडियो पूरा एकदम ऐड किया हूँ, सभी वीडियो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और जीके आपका एम्स में पूछता है और अटल बिहारी के थ्रू, और कोई स्टेट में जैसे राजस्थान में हो गया, झारखंड, बिहार में भी होते हैं बीएससी नर्सिंग के, आप कोई भी स्टेट हो तो वहाँ पे एनसीईआरटी फॉलो ही की जाती है, तो एनसीईआरटी मैं हंड्रेड परसेंट कवर भी करता हूँ। तो कोई भी स्टेट हो तो आप वीडियो दस बीस वीडियो देखिए, आपको आइडिया लग जाएगा। और देखिए मतलब दो तीन साल तैयारी कर चुके हैं, वो NEET का क्वेश्चन पेपर ज़रूर करके जाएं। NEET के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ना वो हंड्रेड परसेंट आप कर लीजिए। बायोलॉजी के तो एक भी क्वेश्चन आप छोड़िए नहीं। बायोलॉजी जो NEET के ए I P M T पहले होता था दो हज़ार तेरह के पहले ए I P M T, फिर उसके कर लीजिए। फिर NEET के जो NEET कौन सा एग्जाम है जिसमें M B B S, B M S, B H M S, B U M S admission होता है, NEET national eligibility entrance test, तो उसका मैं क्वेश्चन करा दिया हूँ पूरा, 2001 से कराया हूँ, 2001 से 2023 तक। तो आप एक बार जाके वो सब वीडियो देखिए, देखिए कितना मस्त क्वेश्चन सब कराया हूँ, एकदम कॉन्सेप्ट और ट्रिक के साथ बताया हूँ। तो ये देखिए, जैसे आप यहाँ देखेंगे कुछ सभी एकदम वीडियो मिलेंगे जो NEET के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं। 2001 से ऐसे खोजेंगे ना प्लेलिस्ट में, जैसे देखिए 2001 का ए आई पी एम टी का ये चार वीडियो देखिए है, बायोलॉजी के, हाँ केमिस्ट्री भी कराया हूँ, ए I P M T 2002 का है। फिर ऐसे देखेंगे 2014, 2012, 10, सब कुछ आपको वीडियो मिल जाएगी। और देखिए मैं इसी के वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये वीडियो नंबर कौन सा है, वीडियो नंबर 11 नंबर ये वीडियो है। 10 वीडियो बन चुकी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूँ। काफ़ी स्टूडेंट वीडियो रिवाइज कर रहे हैं, नोट्स बना रहे हैं, प्रॉपर नोट्स बना रहे हैं, जो उनको अच्छा लग रहा है वो ऐसे कर रहे हैं उसी हिसाब से। तो नोट्स बनाते रहिए, प्रॉपर रिवाइज करते रहिए और इधर उधर भटकिए नहीं, अभी से लग जाइए, सिलेक्शन हो जाएगा, कहीं पे जाने की आवश्यकता नहीं है, कंप्लीट कोर्स करा दिया जाएगा अच्छे से और सिलेक्शन की गारंटी भी रहेगी। ये देखिए 2021 का भी मैं कराया हूँ, 2017, 18, 15, कोई भी मतलब 2001 से लेके 2023 तक NEET का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा दिया हूँ। तो आप बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम देना है तो आप एक बार बायोलॉजी के क्वेश्चन तो ज़रूर देख लीजिए। अगर आप एक दो साल तैयारी कर चुके हैं, अगर फ्रेशर हैं तो ये सब वीडियो देखिए जो मैंने बीएससी नर्सिंग की पहले कराई है, ये फिनिश कर लीजिए। तो वीडियो को रिवाइज करते रहें डेली और अच्छे से तैयारी करिए यार, सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि सिलेक्शन नहीं होगा, बट आपको करना पड़ेगा। काफ़ी स्टूडेंट हैं बार बार यही पूछते हैं कि क्या सर यहाँ से सिलेक्शन हो जाएगा, चैनल से हो जाएगा, वीडियो देखने से हो जाएगा। हो जाएगा, लेकिन आपको जो जो चीज़ें बताई गई हैं, तीन चीज़ें मैं बताया हूँ। बुक्स ले लीजिए, बुक्स बुक्स लीजिए, 750 वीडियो का नोट्स बनाइए, जो अच्छा लगे, सभी को नहीं बनाने हैं, जो आपको लगे कि ये मुझे बनानी चाहिए नोट्स, ये क्वेश्चन सही है। जब क्वेश्चन मैं कराता हूँ उसमें वेरी इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन होते हैं उसको बता भी देता हूँ, तो उसको आप नोट्स बना सकते हैं। जो भी अच्छा लगे उस क्वेश्चन को नोट्स बनाइए, उस थ्योरी को, फिर उसको नोट्स बनाने के बाद डेली के डेली नोट्स जो पिछले बनाए रहेंगे उसको रिवाइज करिए। और अगर आप रूरल एरिया मतलब गांव एरिया में हैं, आपके कहीं ट्यूशन चलता है, जो कोचिंग कोई पढ़ाता हो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, तो उसको आप ज्वाइन कर लीजिए। ये तीन चीज़ कर लेंगे तो हो जाएगा। और अगर कोचिंग नहीं ज्वाइन कर पाते हैं तो ये दो चीज़ तो फॉलो कर लीजिए। तीन बुक मैंने बताई है, एक ल्यूसेंट की साइंस बताई है, एक ल्यूसेंट की बताई है वो है जनरल साइंस की, और एक आपकी रेनबो पब्लिकेशन की बताई है, उसमें आपका होल सिलेबस मिल जाएगा, क्वेश्चन थ्योरी। तो वो तीन बुक आप ले लीजिए। बुक से रिलेटेड वीडियो बनी हुई है, एक बार दिखा देता हूँ वीडियो सेक्शन में जाके।
वीडियो सेक्शन में नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे कहीं आपको नीचे स्क्रॉल करेंगे ये वीडियो आपको मिल जाएगी। ये देखिए नीचे, ये देखिए, ये आपको वीडियो है, चार मिनट की वीडियो है। इसमें बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड कौन सी बुक आपको परचेज करनी चाहिए तो यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इस वीडियो देख के जाके आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे शायद मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दिया हूँ टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ से आप परचेज कर लीजिए और बुक पढ़िए और आप रिवाइज करिए। सब चीज़ें हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। Chemistry, physics, biology, nursing aptitude, GK, English सब पढ़ते रहें। अभी ज़्यादा फोकस करें फिजिक्स पे, केमिस्ट्री पे और बायोलॉजी में। नर्सिंग एप्टीट्यूड तो मैं अपने चैनल पे पंद्रह वीडियो कराया हूँ तो वो आप देख सकते हैं, लेकिन आप इसको बाद में भी कर सकते हैं, लेकिन अभी फोकस करिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में। नर्सिंग एप्टीट्यूड, इंग्लिश, जीके ये सब बाद में एक दो महीना रहेगा तो हो जाएगा, दो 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 घंटा पढ़ लेंगे हो जाएगा। लेकिन अभी आपका मेन फो, main focus physics, chemistry, biology पे होना चाहिए, अच्छे से होना चाहिए और अच्छे से रिवाइज करते रहें। चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे और कुछ चीज़ें आपको बताएंगे। Thank you.